हेलो मेरे प्यारे बच्चों, तो कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी बच्चों का आपके अपने चैनल online toppers adda पर। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है कि अभी एग्जामिनेशन का समय बहुत ही कम बचा है और इस कम समय में हम लोग कम समय में बढ़िया तैयारी कैसे करें, इसके लिए हम लगातार आपके साथ जो है लगातार हिंदी की सीरीज लेकर के आ रहे हैं। और ये हिंदी के सीरीज में मैं आपको कम से कम यानी 10 से 15 मिनट में पूरा चैप्टर आपको कंप्लीट करवा देता हूँ। यानी जो चैप्टर आपको पढ़ने में घंटे, 2 घंटे या 3 घंटे का समय लग सकता है, उस चैप्टर को पूरा शॉर्टली मैं बढ़िया तरीके से समझा करके यानी 10 मिनट में आज आपका जो क्या होता है चैप्टर पूरा कंप्लीट हो जाता है। तो उसी सीरीज को हम लगातार लेकर के आगे बढ़ रहे हैं और उसी सीरीज के करीब में आज हम आपके साथ जो है क्लास करने वाले हैं, हम आप लोग को करवाने वाले हैं Ek Lekh Aur Ek Patra का क्लास होने वाले हैं। यानी इसके बारे में हम लोग जानेंगे कि इसमें क्या-क्या चीजें पढ़नी है, इसके objective कैसे बनते हैं, इससे सब्जेक्टिव कैसे बनते हैं, सौ प्रसंग व्याख्या कैसे बनते हैं, यानी हर चीजों पे आज हम क-, जो है कंप्लीटली फोकस करेंगे। यानी तो एक कंप्लीट क्लास आपका होगा जो बिल्कुल 10 से 15 मिनट में कंप्लीट हो जाएगा। तो सभी बच्चे एक बार क्लास को क्या कर दीजिए, बढ़िया तरीके से शेयर कर दीजिए, जोरदार तरीके से शेयर कर दीजिए, 1-2 मिनट का समय लेके सभी बच्चे बढ़िया तरीके से जुड़ जाएं और इस क्लास को हम लोग बढ़िया तरीके से करके और एग्जामिनेशन को एकदम फाड़ के आ जाए, बढ़िया तरीके से क्वेश्चन बना के आ जाए, है ना। तो चलिए हम क्लास की शुरुआत करेंगे, यहाँ से हर चीजों को देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग Ek Lekh Aur Ek Patra के जो हमारे राइटर हैं भगत सिंह, कौन है? भगत सिंह, इनके जीवनी के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि इनसे भी रिलेटेड प्रश्न जो है एग्जाम में आते हैं। राइटर से रिलेटेड हो या आपके चैप्टर के अंदर का प्रश्न हो, हर चीज आपके एग्जामिनेशन में अब आता है। तो देखिए आज हम पढ़ने वाले हैं Ek Lekh Aur Ek Patra को पढ़ने वाले हैं, जिसके लेखक हमारे कौन है? भगत सिंह जी है, ठीक है। तो भगत सिंह का जो जन्म है वह 28 सितंबर 1907 को होता है, ठीक है। प्रश्न आ जाएगा कि भगत सिंह का जन्म कब होता है, कहेंगे 28 सितंबर 1907। निधन जो होता है 23 मार्च 1931 को होती है। शाम सात बजकर तैंतीस मिनट पर लाहौर षड्यंत्र के, के, केस में उनको क्या दिया जाता है, फांसी की सजा दी जाती है, ठीक है ना। तो लाहौर षड्यंत्र केस में इनको फंसाया जाता है और 23 मार्च 1931 को सात बजकर तैंतीस मिनट पर इन्हें क्या दी जाती है, फांसी दी जाती है, ठीक है। उसके बाद देखिए जन्म स्थान जो है बंगा चक नंबर 105, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ध्यान दीजिए गुलेरा ब्रांच वर्तमान लायलपुर, क्या है? वर्तमान लायलपुर जो पाकिस्तान में पड़ता है, ठीक है। तो हमारे सरदार भगत सिंह का जन्म कहाँ होता है? लायलपुर में। कहाँ होता है? लायलपुर में, जो अभी कहाँ पड़ता है? पाकिस्तान में पड़ता है। पैतृक गांव की बात करें, ठीक है ना, पैतृक गांव हो जाएगा खटक, खटक कंगड़ा पंजाब, ठीक है। तो ये उनका क्या हो गया, पैतृक गांव हो गया। अब आगे सुनिए, माता पिता दोनों को एक साथ याद कर लेंगे, ठीक है। क्या याद कर लेंगे? माता और पिता दोनों का नाम एक साथ ले लेंगे। देखिए लिखा हुआ है विद्यावती देवी सरदार किशन सिंह, विद्यावती देवी सरदार किशन सिंह। इस तरीके से हम क्या करेंगे, माता और पिता दोनों के नाम को एक साथ याद कर लेंगे, क्योंकि कभी-कभी आपके माता का भी नाम राइटर का पूछा जाता है और कभी-कभी जो है पिता का भी नाम पूछा जाता है, दोनों चीजें याद रखेंगे, ठीक है। इनके माता का नाम था विद्यावती, पिता कौन हो जाएंगे? सरदार किशन सिंह। अब देखिए परिवार की बात करें, इनका संपूर्ण परिवार स्वतंत्रता सेनानी था, ठीक है ना, और यहाँ पे स्वाधीनता सेनानी दोनों होता है, ठीक है ना। स्वाधीनता सेनानी भी हम कह सकते हैं और स्वतंत्रता सेनानी भी कह सकते हैं। तो हमारे भगत सिंह जो थे, इनके पूरे परिवार क्या थे, एक स्वतंत्रता सेनानी थे, एक स्वाधीनता सेनानी थे, ठीक है ना। पिता और चाचा, ध्यान दीजिएगा, पिता और चाचा, चाचा अजीत सिंह, चाचा क्या हो गया, अजीत सिंह। यह भी प्रश्न आपका बनता है कि भगत सिंह के चाचा जी का क्या नाम था? भगत सिंह के चाचा जी का क्या नाम हो जाएगा? अजीत सिंह। क्या हो जाएगा? अजीत सिंह किसके थे? तो लाला लाजपत राय के सहयोगी रहा करते, ठीक है। ये लाला लाजपत राय जो है ना गरम दल के नेता थे, उसी के सहयोगी कौन थे? तो भगत सिंह के पिताजी और उनके चाचा अजीत सिंह जो है लाला लाजपत राय के क्या थे? सहयोगी थे, ठीक है ना। अब आगे चलिए, अमर शहीद भगत सिंह आधुनिक भारतीय इतिहास के एक पवित्र स्मृति रहे, यानी भारतीय इतिहास की बात करें तो उन इतिहास में सबसे पवित्र आत्मा के रूप में भगत सिंह को जाना जाता है। एक स्मृति मतलब याद के रूप में सरदार भगत सिंह को जाना जाता है, क्योंकि इनका योगदान हमारे देश की आज़ादी में बहुत ही ज्यादा रहा है, देश में क्रांति की लहर फैलाने में इनका योगदान बहुत ही ज्यादा रहा है, ठीक है ना। अब आगे आइए देखते हैं, अब हम समझते हैं इनकी गतिविधियों के बारे में जानते हैं, ठीक है। क्या क्या किया इन्होंने अपने जीवन काल में, ठीक है। इनका जीवन काल देखिए मतलब कह सकते हैं बहुत कम ही समय तक रहे, लेकिन पूरे देश के में आजादी की एक ललक पैदा करके ये गए थे, ठीक है। तो इनकी गतिविधियों को समझ लेते हैं। देखिए गतिविधियां क्या है, बारह वर्ष की उम्र में जालियांवाला बाग मिट्टी को लेकर क्रांतिकारी गतिविधियों की शुरुआत हो गई, ठीक है ना। यानी बारह वर्ष की जब उम्र में थे या इनकी उम्र जब बारह वर्ष थी तभी से इन्होंने क्रांतिकारी गतिविधियां करना क्या कर दी, शुरू कर दी, यानी देश की आजादी में भाग लेना इन्होंने क्या कर दिया, प्रारंभ कर दिया, ठीक है। उसके बाद देखिए 1922 में चौरा चौरी कांड के बाद 15 वर्षों की उम्र में कांग्रेस और महात्मा गांधी से क्या हो गया, मोह भंग हो गया। यानी पहले ये कांग्रेस और महात्मा गांधी के सपोर्टर रहा करते थे, ठीक है ना। लेकिन जब चौरा चौरी हत्याकांड होता है, कब होता है, तो 22 मार्च है ना, ध्यान दीजिएगा 1922 में होता है चौरा चौरी हत्याकांड, ठीक है ना। तो उनकी उम्र उस समय कितने साल की थी, 15 वर्ष, याद रखिएगा, ठीक है ना। कितनी उम्र थे, 15 वर्ष की उम्र में उनका जो मोह है वह किससे भंग हो जाता है, तो वह कांग्रेस से और महात्मा गांधी से उनका मोह क्या हो जाता है, भंग हो जाता है। उन्नीस सौ तेईस में पढ़ाई और घर छोड़कर कानपुर गणेश शंकर विद्यार्थी के पत्र प्रताप में सेवाएं दी, ठीक है। उसके बाद उन्होंने क्या किया, उन्नीस सौ तेईस में पढ़ाई छोड़ दिया, ठीक है। यह भी प्रश्न पूछा जाएगा कि हमारे भगत सिंह ने पढ़ाई कब छोड़ दी, तो उन्नीस सौ तेईस में, ठीक है ना। और अगर गांधी जी से इनका मोह भंग होता है किस वर्ष की अवस्था में, तो क्या कहेंगे, पंद्रह वर्ष की अवस्था में। चौरा चौरी हत्याकांड कब होता है, तो उन्नीस सौ बाईस में, ठीक है। इस तरीके से जितने भी प्रश्न आपके बन सकते हैं वो इस टाइप के प्रश्न बनते हैं, इसको ध्यान में रखिएगा। यहाँ से सुनते चलेंगे कैसे कैसे प्रश्न बन रहे हैं, ठीक है ना। अब ध्यान देंगे तो प्रताप पत्र क्या हो जाएगा, प्रताप पत्र जो है किनका था, तो गणेश शंकर विद्यार्थी का। उसमें सेवा कहने का उसमें अपना सहयोग कौन देते हैं, सरदार भगत सिंह देते हैं। उसके बाद देखिए 1926 में अपने नेतृत्व में पंजाब में नौजवान भारत सभा का गठन किया, ठीक है। 1926 में अपने नेतृत्व मतलब अपने कह सकते हैं अगुवाई में एक सभा बनाते हैं पंजाब में, जिसका क्या नाम रहता है, नौजवान भारत सभा। क्या नाम रखा जाता है, नौजवान भारत सभा सभा। उसके बाद इसकी शाखाएं जो है शहर के विभिन्न क्षेत्रों में खोली गई, विभिन्न भागों में स्थापित की गई, एक ही नहीं और भी शाखाएं इनकी क्या की गई, स्थापित की गई, ठीक है ना। उसके बाद समझिए 1928 से 31, क्या कहेंगे, 1928 से 31 तक चंद्रशेखर आजाद के साथ मिलकर हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक संघ का गठन किया, ठीक है। अब समझेंगे भगत सिंह जो है उन्नीस सौ से 31 तक किनके साथ मिले थे? तो यहाँ ध्यान रखिए चंद्रशेखर आजाद जी। किनके साथ? चंद्रशेखर आजाद, ये भी हमारे गरम दल के नेता थे। इनके साथ मिलकर के हिंदुस्तान समाजवादी प्रजातांत्रिक संघ का क्या किया? गठन किया। तो पूछा भी जाएगा कि हिंदुस्तान समाजवादी प्र-, प्रजातांत्रिक संघ का गठन कब होता है? तो 1928 से 31 के बीच। भगत सिंह किनके साथ मिल जाते हैं? तो भगत सिंह मिलते हैं चंद्रशेखर आजाद के साथ, क्या हो जाते हैं? मिल जाते हैं और क्रांतिकारी आंदोलन सघन रूप से छेड़ देते हैं, ठीक है। यानी कहने का मतलब क्रांतिकारी आंदोलन और तेज यह कर देते हैं जब इनकी अगुवाई शुरू हो जाती है। इससे पहले ये कांग्रेस के कह सकते हैं समर्थन, यानी कांग्रेस के साथ लड़ रहे थे, लेकिन जब ये अपनी अपना दल बना लेते हैं, अपनी अगुवाई कर लेते हैं, तो क्रांतिकारी गतिविधियां और क्या कर देते हैं? तेज कर देते हैं, ठीक है ना। 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को बटुकेश्वर दत्त राजगुरु के साथ केंद्रीय असेंबली में बम फेंका और गिरफ्तार हो गए। ध्यान रखना है, यह जो है ना क्या करते हैं, 8 अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को, कब? 8 अप्रैल उन-, उन्नीस सौ उनतीस को किनके किनके साथ? तो ध्यान रखिए बटुकेश्वर दत्त, कौन हो गए? बटुकेश्वर दत्त और राजगुरु, इन दोनों के साथ मिलकर के केंद्रीय असेंबली में क्या करते हैं? बम फेंक देते हैं, ठीक है ना। उसी बम फेंकने के जुर्म में इनको क्या किया जाता है? गिरफ्तार किया जाता है, ठीक है, इनको गिरफ्तार किया जाता है। पहली गिरफ्तारी कब होती है समझिएगा, तो इनकी पहली गिरफ्तारी होती है अक्टूबर 1926 में, जो सह-, दशहरा मेले में हुए बम विस्फोट के कारण मई 1927 में हुई थी। ध्यान रखेंगे, यानी अक्टूबर 1926 में दशहरा मेला था, ठीक है ना। कौन सा मेला था? दशहरा मेला था। उसी में इन्होंने क्या किया? बम विस्फोट, इन पर इल्जाम लगा बम विस्फोट का, और उसी इल्जाम के कारण मई 1927 में इनकी क्या होती है? गिरफ्तारी हो जाती है, ठीक है ना। तो अब आगे बढ़े, यह चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। अब देखिए आगे इनके बारे में और जानते हैं। देखिए करा कृतियां, कृतियों मतलब क्या, इनकी रचनाएं, Ek Lekh Aur Ek Patra जैसे हम पढ़े थे, ये भी क्या है, इनकी कृति है। तो इनकी रचनाओं के बारे में हम लोग जान लेते हैं, ठीक है। देखिए पंजाब की, पंजाब की भाषा तथा लिपि की समस्या, ठीक है, हिंदी में 1924 में प्रकाशित होती है। यानी पंजाब की भाषा तथा लिपि की समस्या यह जो है हिंदी में कब प्रकाशित होती है? 1924 में होती है। उसके बाद देखिए विश्व प्रेम, ठीक है, विश्व प्रेम कलकत्ता के मतवाला में, ठीक है ना, मतवाला में 1924 में हिंदी लेख में प्रकाशित होती है। यानी कत-, कलकत्ता की मतवाला पत्रिका होती है, उसमें इनका क्या छपता है? विश्व प्रेम छपता है। क्या छपता है? विश्व प्रेम। वह कब प्रकाशित होता था? उन्नीस सौ चौवासी, अ, चौबीस में। उसके बाद ध्यान दीजिए युवक, युवक भी जो है मतवाला में 1924 में प्रकाशित होती है हिंदी लेख के रूप में। उसके बाद इनकी अगली रचना है मैं नास्तिक क्यों हूँ, यह भी किनकी रचना है? तो भगत सिंह की रचना है, ठीक है। आगे ध्यान रखिएगा यह कब प्रकाशित होता था? 1930-31 में मैं नास्तिक क्यों हूँ यह प्रकाशित होती है। अछूत समस्या, यह भी भगत सिंह की रचना है। विद्यार्थी और राजनीति, ठीक है ना, ये भी क्या है? भगत सिंह की रचना है। यानी इसमें वो बताते हैं कि विद्यार्थियों को राजनीति में भाग क्यों लेना चाहिए, क्योंकि विद्यार्थी क्या है ना, हमारे देश के अगले भविष्य होते हैं, इसीलिए वो विद्यार्थियों को प्रेरित करते हैं, विद्यार्थी से क्या करते हैं, आग्रह करते हैं कि विद्यार्थियों को राजनीति में भाग लेना चाहिए। तो इस तरीके से विद्यार्थी और राजनीति जो रचना है ये किनकी लिखी हुई है? तो भगत सिंह की लिखी हुई है। उसके बाद देखिए सत्याग्रह और हड़तालें, क्या हो जाएगी? सत्याग्रह और हड़ताल, ये भी किनकी रचना है? भगत सिंह की। उसके बाद देखिए बम का दर्शन भगत सिंह की रचना है। भारतीय क्रांतिकारी का आदर्श, ठीक है ना, भारतीय क्रांतिकारी का आदर्श भी हो गया उनके रचना भगत सिंह का। आदि अनेक लेख, टिप्पणियां, पत्र जो अलग अलग प्रकाशकों द्वारा भगत सिंह के दस्तावेज के रूप में क्या हुआ है, प्रकाशित होता है। इस तरीके से भगत सिंह के दस्तावेज के यानी उनके कहने का लिखित, लिखित रूप में जो है ना इनका जो भी चीज ये लिखे थे वो चीजें अलग अलग जो है प्रकाशनों द्वारा क्या की गई, अलग अलग जो भी प्रकाशन होते थे, प्रकाशक समझते हैं ना, अलग अलग कंपनियां होती है, ठीक है ना, वो क्या करते हैं इनको छापती है। तो इनके इन सारे पुस्तकों को क्या किया गया, छापा गया, ठीक है। तो ये इसमें देखिए कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे मैं आपको बता दूं कि विद्यार्थी और राजनीति पूछा जा चुका है, ठीक है ना। उसके बाद समझिए सत्याग्रह और हड़तालें, इसको ध्यान रखना, बम का दर्शन, ये सब क्या है, भगत सिंह की रचना है, तो इनको जरा ध्यान में रखेंगे, ठीक है। ये सारे आपका क्या है, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखिए विश्व प्रेम, ठीक है ना, विश्व प्रेम ये भी आपकी रचना महत्वपूर्ण है। उसके बाद युवक, ठीक है, और उसके बाद देख लीजिए युवक भी रचना है। उसके बाद ये पंजाब, ये जितनी भी पंजाब तथा लिपि समस्या जो है ये भी इनकी महत्वपूर्ण रचना है। तो किसको किसको याद रखना है मैं समझा देता हूँ, ठीक है ना। जैसे देखिए इसको याद रखिएगा, पंजाब की भाषा तथा लिपि की समस्या, एक ये हो जाएगा। उसके बाद यहाँ आपका दूसरा ध्यान रखिए, युवक को ध्यान में रखना है। तीसरा आपको मैं नास्तिक क्यों हूँ ये ध्यान में रखना है, ठीक है। उसके बाद विद्यार्थी और राजनीति, उसके बाद सत्याग्रह, हड़ताल और बम का दर्शन, ये सारी रचनाओं को ध्यान में रखिएगा। इनसे मतलब बहुत बार आपके एग्जामिनेशन में प्रश्न आ चुके हैं, ठीक है ना। तो इन सारी रचनाओं को बिल्कुल बढ़िया तरीके से ध्यान में रखना है, ठीक। चलिए अब आगे देखते हैं हम लोग। आइए यहाँ पे हम समझेंगे क्या है कि यहाँ से सभी ऑब्जेक्टिव बन जाएंगे। इसका अर्थ यह है कि मतलब आपके चैप्टर के रिलेटेड, ठीक है ना, अभी तक जो भी चीज हम लोग देखे वो क्या था, आपके राइटर से रिलेटेड थे, यानी आपके लेखक से रिलेटेड थे। तो लेखक से रिलेटेड जितने भी टर्म है, जितने भी तथ्य हैं, उन सारे के ऑब्जेक्टिव आपको वहां से बन जाएंगे, ठीक है। और अभी जो हम लोग अब यहाँ से जो टर्म पढ़ेंगे, यहाँ से आपके चैप्टर के भीतर का जो टर्म्स है, जो ऑब्जेक्टिव है, वो आसानी से बन जाएगा। और यहाँ से किस लाइन से व्याख्या वगैरह पूछी जाती है, किस लाइन से प्रश्न बनता है, उन सारी चीजों को हम समझेंगे, ठीक है। जैसे देखिए कह रहा है Ek Lekh Aur Ek Patra ऐतिहासिक पत्र, ठीक है। यह भी पूछा जाता है कि Ek Lekh Aur Ek Patra क्या है, तो वह एक ऐतिहासिक पत्र है, ठीक है ना, जो भगत सिंह के द्वारा जो है सुखदेव की ओर लिखा जाता है। यह भी प्रश्न पूछा जाता है कि भगत सिंह जो है किसको पत्र लिखते हैं, तो सुखदेव जी को लिखते हैं, ठीक है ना। और उसका क्या नाम है, Ek Lekh Aur Ek Patra. कैसा पत्र है, तो वह एक ऐतिहासिक पत्र है, ये ध्यान में रखना है, ठीक है ना। उसके बाद समझिए भगत सिंह ने कैसे मृत्यु को सुंदर कहा, ठीक है ना। तो भगत सिंह ने कहा कि देश की सेवा, ठीक है ना, अगर देश की सेवा करते हुए हमारा बलिदान भी हो जाए, हमारी मृत्यु भी हो जाए, तो उससे सुंदर कोई मृत्यु नहीं है। तो भगत सिंह ने कहा कि देश की सेवा के बदले जो दी गई फांसी होती है वह सबसे सर्वोत्तम मृत्यु होती है, अर्थात अपने आप को देश के ऊपर समर्पित कर देना, ठीक है ना, वही क्या है सबसे अच्छी मृत्यु होती है। अब देखिए किसने कहा, जब देश में भाग्य का निर्णय हो रहा हो तो व्यक्तियों को व्यक्तियों के भाग्य को पूर्ण रूप से भुला देना चाहिए, ठीक है ना। यहाँ पे आपका इस लाइन का सौ प्रसंग व्याख्या भी पूछा जाता है कि जब देश के भाग्य का निर्णय हो रहा हो तो व्यक्ति को अपने भाग्य को पूर्ण रूप से क्या कर देना चाहिए, भुला देना चाहिए। ये कौन कहते हैं, तो हमारे भगत सिंह जी कहते हैं। कौन कहते हैं, भगत सिंह जी कहते हैं, ठीक है। या ऐसे भी पूछा जाए कि यह पंक्ति जो है किस कवि मतलब किस कहानी से ली गई है, ऐसे भी प्रश्न आपका पूछा जाता है। तो हम कह सकते हैं Ek Lekh Aur Ek Patra. तो ठीक है, इसकी व्याख्या करने के भी पूछा जाएगा तो व्याख्या करने के लिए देखिए व्याख्या के भी क्लासेस लगातार आपको होंगी और आपका जो सब्जेक्टिव का जो क्लास है वो एकदम सात बजे डेली किया जा रहा है, ठीक है। उसमें एकदम सीरीज वाइज चल रहा है, एक दो तीन चार सीरीज हो गया और भी ऑब्जेक्टिव उसमें सब्जेक्टिव आपके लगातार कराए जाएंगे। तो जिन बच्चों को सब्जेक्टिव से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो वो सब्जेक्टिव की क्लास आप वहां जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। आप लिख सकते हैं Hindi subjective by online toppers adda, ठीक है। तो इस तरीके से आपको जितने भी सब्जेक्टिव होंगे वो एकदम सीरीज बाय आते चले जाएंगे और हर सीरीज को आप लोग देख लीजिएगा, आपके हिंदी से रिलेटेड जो सब्जेक्टिव का प्रॉब्लम होगा वो सारा बिल्कुल क्या होगा, दूर हो जाएगा, ठीक है ना। तो अब देखेंगे कह रहा है कि भगत सिंह के माता पिता, अभी हमने बताया है माता विद्यावती थी और पिता कौन थे, सरदार किशन सिंह, ठीक है। तो भगत सिंह के माता पिता दोनों के नाम को एक साथ याद रखिएगा, ठीक है। विद्यावती किशन सिंह, विद्यावती किशन सिंह, इस तरीके से हम क्या करेंगे, याद कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए भगत सिंह <clears throat> पिता, भगत सिंह के पिता कितनी बार जेल गए थे, अनेकों बार जेल गए, ठीक है ना, क्योंकि भगत सिंह के पिता भी क्या थी, क्रांतिकारी थे, वो लाला लाजपत राय के साथ रहे थे, अभी हमने आपको बताया। तो इसके कारण क्या थे, वो बहुत बार कहाँ गए, तो बहुत बार कहाँ गए, जेल भी गए थे, ठीक है ना। अब आगे समझेंगे, कह रहा मतवाला पत्रिका कहाँ से निकलती है, तो कलकत्ता से। अभी हमने बता, बताया कि मतवाला पत्रिका कहाँ से निकलती है, कलकत्ता से। यह भी ध्यान रखना। ऐसे भी आपका प्रश्न पूछा जाएगा मतवाला पत्रिका जो है ना कहाँ से छपती है, तो क्या हम कहेंगे, कलकत्ता से, ठीक है। इस तरीके से प्रश्न आपके बनते हैं, ठीक है। अब सुनिएगा कि भगत सिंह का हिंदी लेख जो है युवक, भगत सिंह का हिंदी लेख युवक 1924 में, ध्यान में रखेंगे, कब, 1924 में मतवाला में क्या होता है, प्रकाशित होता है, ठीक है। यह भी ध्यान रखना। अब पूछा जाएगा युवक जो है ना किसका लेख है, तो यह भगत सिंह का लेख है, ठीक है। कब प्रकाशित होता है, 1924 में। पूछा जाएगा किस पत्रिका में प्रकाशित होता है, तो हम क्या कह सकते हैं, मतवाला पत्रिका में यह लेख क्या होता है, प्रकाशित होता है, ठीक है। अब इसमें भगत सिंह जी क्या करते हैं, एक लेख सुखदेव जी को लिख रहे होते हैं, ठीक है ना। किसको लिखते हैं, सुखदेव जी को, और उस समय देश की स्थितियों के बारे में वो चर्चा उनके साथ करते हैं, ठीक है ना। तो यही है उनका Ek Lekh Aur Ek Patra. देखिए इससे रिलेटेड हम आपको दो प्रश्न हमने आपके लिए रखा है जो आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है ना। तो इसको हम यहीं पे देख लें ताकि क्या होगा कि बहुत सारा जो आपका कॉन्सेप्ट है इस चैप्टर से रिलेटेड बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसका पहला प्रश्न क्या है कि विद्यार्थियों को राजनीति में भाग क्यों लेना चाहिए, ठीक है ना। यानी भगत सिंह विद्यार्थियों से आह्वान क्यों करते हैं कि आपको क्या करना चाहिए, राजनीति में भाग लेना चाहिए, ठीक है। तो इसके बारे में जानते हैं। देखिए विद्यार्थी को राजनीति में भाग ले भाग जो है कि भाग में विद्यार्थियों को राजनीति में भाग किसी से लेना चाहिए, क्योंकि उन्हें कल देश की बागडोर अपने हाथ में लेने, ठीक है। देखिए विद्यार्थियों को राजनीति में इसीलिए भाग लेना चाहिए क्योंकि अगर विद्यार्थी जब आगे चलकर युवा होंगे, बड़े होंगे ना, तो उन्हें देश की बागडोर अपने हाथों में लेनी होगी, यानी पूरे देश को संभालना क्या है, विद्यार्थियों को ही है, ठीक है ना। क्योंकि अगर पढ़े लिखे लोग, पढ़े लिखे शिक्षित वर्ग आगे आएंगे तो देश का अच्छे तरीके से विकास होगा, इसीलिए उन्हें पहले राजनीति में भाग लेना चाहिए ताकि वो क्या कर सके, देश की आंतरिक समस्या को समझ सके, ठीक है ना, और अच्छे तरीके से देश में सुधार ला सके, ठीक है। देखिए अगर अगर आज से राजनीति में भाग नहीं लेंगे तो आने वाले समय में, है ना, आने वाले समय में देश को भली भांति नहीं समझ पाएंगे, जिससे देश का विकास न हो सकेगा। समझ रहे हैं ना कि अगर अभी से राजनीति जो है विद्यार्थी राजनीति में भाग न ले तो क्या होगा, देश की समस्या को सही ढंग से नहीं समझ पाएंगे, तो आने वाले समय में वो देश की जो समस्या उसको सुधार नहीं कर सकते। लेकिन अभी से ही भाग ले लेंगे तो उन्हें पता रहेगा कि देश में किस किस तरह की समस्याएं हैं, और जैसे ही वह राजनेता बनेंगे या देश की राजनीति में पूर्ण रूप से समर्पित हो जाएंगे तो देश की समस्या को तुरंत क्या कर देंगे, दूर कर देंगे। इसीलिए विद्यार्थियों को क्या करना चाहिए, राजनीति में भाग लेना चाहिए, ठीक है। अब दूसरे प्रश्न को देखिए, क्या कहते हैं, भगत सिंह की विद्यार्थियों से क्या अपेक्षाएं थी, ठीक है ना। तो भगत सिंह की विद्यार्थियों से बहुत सी अपेक्षाएं हैं। वे चाहते हैं कि विद्यार्थी राजनीति तथा देश की परिस्थितियों का ज्ञान प्राप्त करे और उनके सुधार के उपाय सोचने की योग्यता पैदा करे। देख रहे हैं ना, वही चीजें फिर समझा रहे हैं कि विद्यार्थी को राजनीति में भाग लेना चाहिए, ठीक है, और उन्हें देश की समस्याओं को समझना चाहिए और उस देश की समस्याओं को निदान कैसे किया जाए इसके बारे में अपने अंदर योग्यता पैदा करनी चाहिए, ठीक है ना। वह देश की सेवा में वह देश की सेवा में तन मन धन से जुट जाए और अपने प्राण निछावर करने में तनिक भी पीछे न हटे। वही कह रहे हैं कि अगर विद्यार्थी देश की सेवा में तन मन धन से जुट जाए और अपने प्राणों को न्यौछावर करने के लिए थोड़ा सा भी हिचके नहीं ना, तो देश की सारी समस्याएं क्या हो जाएंगी, दूर हो जाएगा, देश स्वतंत्र हो जाएगा, देश बहुत तरक्की करेगा, बहुत आगे तक जा सकता है। इसीलिए विद्यार्थियों को देश में की राजनीति में भाग लेनी ही चाहिए। दोनों प्रश्न का लगभग आपका अर्थ वही होता है, ठीक है ना। तो ये आपके दो इंपोर्टेंट प्रश्न थे इस चैप्टर से रिलेटेड। इस पत्र में भी यही चर्चा वह करते हैं कि देश के विद्यार्थियों को क्या करना चाहिए, राजनीति भाग लेना ही चाहिए, क्योंकि विद्यार्थी ही क्या होंगे, आगे चलकर देश का कर्णधार बनेंगे, ठीक है। तो आज का जो यह चैप्टर था आपका Ek Lekh Aur Ek Patra बिल्कुल पूर्ण रूप से क्या हो गया, समाप्त हो गया, ठीक है ना। तो आपको आज का क्लास कैसा लगा आप प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा, ठीक है। और आप ये भी बताइएगा कि लगातार इस तरह का सीरीज जा, जारी रहे, क्योंकि कम समय में आपकी तैयारी यह सीरीज करा करके जा रहा है, ठीक है ना। तो एकदम बढ़िया तरीके से, बढ़िया तरीके, शॉर्ट तरीके से देख लीजिए इस सीरीज को। आपको एग्जामिनेशन से आप एक दिन पहले भी देख लेते हैं, एग्जाम से एक डेढ़ घंटा पहले भी देख लेते हैं, आपका एक भी objective यानी छूटने ही वाला नहीं है, ये मेरी पूर्ण गारंटी है, ठीक है। तो सभी बच्चे बताइएगा कि आज का क्लास आपको कैसा लगा, सारा कंसेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं, ठीक है। और क्वेश्चन बैंक ध्यान रखिएगा, आपके हिंदी का 2009 से लेकर के 2023 तक का सारा क्वेश्चन बैंक करवा दिया गया है, ठीक है। जिन बच्चों ने नहीं देखा है तो वो बच्चे भी क्या करेंगे, लिखेंगे question bank by online toppers adda, ठीक है ना। लिखेंगे question bank Hindi by online toppers adda, पूरा क्वेश्चन बैंक आपके सामने आ जाएगा, बढ़िया तरीके से एकदम एक्सप्लेन करके बताया गया, एक ही क्लास में पूरा साढ़े तीन सौ क्वेश्चन का संगम है, यानी बढ़िया तरीके से उसको देख लीजिएगा तो फिर objective के तो एकदम बल्ले बल्ले हो जाएगा, आपके एग्जाम में एक भी objective छूटने वाला नहीं। तो जरूर जो बच्चे नहीं देखे वो बच्चे उस क्लास को बिल्कुल जा करके देखिए। क्या टाइप करना है, Hindi question bank by online toppers adda, ठीक है ना। इस तरीके से आप करेंगे, आपका क्वेश्चन बैंक आपके सामने होगा, ठीक है। तो मैं उम्मीद करता हूं आप सभी बच्चों को सब कुछ बिल्कुल बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा। तो फिर हम आपसे मिलेंगे इसी तरह के अगले क्लास में, तब तक के लिए सभी बच्चों को जय हिंद।